Hello friends, welcome to all. मैं Dr Mohammad ahamad और इस वीडियो में एक मैं शॉर्ट आंसर देने की कोशिश करूंगा और स्पेसिफिक है। और सवाल क्या है, क्या फिस्टुला से कैंसर हो सकता है? तो आप सिंपली नेट पे टाइप करिए क्या फिस्टुला से कैंसर हो सकता है या फिस्टुला is dangerous और फिस्टुला is fatal, तो आपको आंसर मिल जाएगा। Zero point zero three percent से लेकर zero point zero seven percent की पॉसिबिलिटीज होती है कि fistula can be converted in the into the cancer और the fatal. ये तभी होता है, इससे पहले की भी हमने वीडियो में जो एक्सप्लेन किया है, ये तभी हो सकता है जबकि एक पेशेंट जो है बहुत ज्यादा एडिक्ट हो, यानी कि उसको एडिक्शन हो किसी चीज का। फॉर एग्जाम्पल वो बहुत ज्यादा स्मोकिंग करता हो, बहुत ज्यादा लिकर का यानी वाइन का, शराब का कंजप्शन करता हो, उसके अंदर बॉडी का मैकेनिज्म एकदम स्पॉइल हो चुका है, डिस्ट्रॉय हो चुका हो कंप्लीटली, उसके जो सेल लेवल तक जो है टॉक्सिन भर चुकी हो, किडनी सही से काम नहीं कर रही हो, ब्लड प्यूरिफिकेशन नहीं हो रहा हो, तो ऐसे। और sugar के पेशेंटों में खासतौर से sugar के पेशेंटों में तो एनोरेक्टल का कहीं भी अगर डिसीज हो जाती है और कहीं भी कोई भी तरह का वुंड हो जाता है तो उनको ये चांसेस रहते हैं कि ये गैंग्रीन में ना कन्वर्ट हो जाए। और जाहिर सी बात जब गैंग्रीन होगा तो फिर बाद में उसको कैंसर में होने में मतलब वो उस तरह की तरफ हंड्रेड परसेंट जा सकता है। अगर गैंग्रीन हुआ तो समझ लो कभी पैर काटने पड़ सक, सकते हैं और कई बार लोगों के काटे भी जा चुके हैं। You know that कि sugar के पेशेंटों में पॉसिबिलिटी रहती है बहुत ज़्यादा और इसलिए उनको बहुत ज़्यादा एहतियात बरतनी पड़ती है कि कहीं जो है आ, कुछ कट फट ना जाए स्किन में। तो डरने की कोई बात नहीं, जो हेल्दी पर्सन है उन्हें तो जरा सा भी नहीं डरना चाहिए। फिस्टुला किसी को दस दस साल रहा है बट उनको कैंसर में नहीं कन्वर्ट हुआ। But at the same time इसका ये बिल्कुल भी मतलब नहीं होता कि आप इसे इग्नोर कर दें। होता क्या है, मोस्टली लोगों को फिस्टुला में पेन होता नहीं है एनोरेक्टल डिसीज में, जबकि Fissure में सबसे इंटेंस पेन होता है। और Piles में तो ड्यूरिंग the defecation के अगर किसी को थोड़ा सा स्टेनिंग करने पे कुछ हल्का फुल्का पेन हो गया तो ठीक है, वरना मोस्टली ब्लीडिंग Piles में ब्लड आएगा और नॉन ब्लीडिंग Piles में मोस्टली पेन नहीं होता। हाँ, उसमें मस्से हो जाती हैं, अगर कभी किसी को ज्यादा हो गए या ग्रेड फोर की Piles है तो उसमें थोड़े मोड़े बर्निंग पेन सेंसेशन की जो है कंडीशन हो सकती है, बट ज्यादातर होती नहीं है। सबसे जो इग्नोरेंस किया जाने वाला वो फिस्टुला, उसे ये समझ के छोड़ दिया जाता है उसमें ज्यादा पेन नहीं हो रहा है। तो जब हमें कोई कॉल करता है वो कहता है सर मुझे इतने दिनों से इतने सालों से फिस्टुला है बट मुझे कुछ ज्यादा दर्द नहीं हो रहा है, और उन्हें पता नहीं है कि ये दर्द ना होने की वजह से और उनके इस इग्नोरेंस की वजह से उनका ट्रैक उसी तरह से बढ़ रहा है जैसे कोई दीमक किसी पेड़ में लग जाए या किसी वाल में लग जाए, उसको अंदर ही अंदर खाता चला जाता है, एक रास्ता बनाता जाना चला जाता है, एक ट्रैक बनाता चला जा रहा है, डेवलप होता चला जा रहा है। उसी तरह से जो है सेम आपकी स्किन के अंदर जो है वो फिस्टुला डेवलप होते चला जाता है, फिर वो मल्टीपल हो जाता है, उसके मल्टीपल ट्रैक हो जाते हैं, फिर लो ग्रेड से हाई ग्रेड फिस्टुला कन्वर्ट हो जाता है और फिर वो कॉम्प्लिकेटेड फिस्टुला हो जाता है। तो I will say that please don't ignore fistula और एनी काइंड ऑफ डिसीज। भी आपकी बॉडी में कुछ इस तरह की कॉम्प्लिकेशन हेल्थ इश्यूज होते हैं, प्लीज don't ignore.
उनको उनको पहले स्टेज में उनका सर कुचल डालो। जिस तरह से सांप फन उठाए उससे पहले आप डंडे से उसके सर पे वार कर दो या जैसे भी अपना प्रोटेक्शन कर लो ताकि वो अटैक ना कर सके। उसी तरह से किसी भी डिसीज को आप किसी भी तरह के हेल्थ इश्यूज और सिम्टम्स को जो भी परसिस्ट होते हैं बॉडी में, don't ignore, take the first step action at the same time. जरा सा भी हो, कुछ लोगों को सर दर्द होता है, कभी कुछ और हेल्थ इश्यूज होते हैं, वो रेस्ट नहीं लेते, मेडिसिन लेके काम पे चले जाते हैं, उस पर फोकस नहीं करते, डाइट है या लाइफ स्टाइल है, वर्क है, कुछ भी हो। फिर एक समय ऐसा आता है आप बिस्तर पे आ जाते हो, बेड रेस्ट लेने की नौबत हो जाती है और कभी कभी तो लाइफ थ्रेटनिंग हो जाता है, किसी को हार्ट अटैक आता है, फिर किसी किसी को जो है high blood pressure होने की वजह से हार्ट अटैक भी आते हैं और किसी किसी को फिर जो है पैरालिसिस की भी कंडीशन हो जाती है अगर आप बार बार इग्नोर करें। किसी किसी को फिर सीवियर माइग्रेन होने लगता है अगर आप बार बार आप सर दर्द को इग्नोर कर रहे हैं। तो इसी तरह से हेल्थ से रिलेटेड किसी भी तरह के किसी भी इश्यूज एलिमेंट्स को प्लीज don't ignore. उसको फर्स्ट स्टेज में ही ट्राई टू कोप आउट, उसको उसी वक्त खत्म करो, किल करो और अपने आप को हेल्दी रखो, क्योंकि your health is the most important thing that than anything. इस पूरे संसार में अगर कोई चीज खुशी आपको दे सकती है तो वो आपका स्वास्थ्य, अंदर की आपकी फीलिंग है। अगर वो नहीं है तो सारा धन, सारा यश, सारी फेम आपकी बेकार है, स्पॉइल, कुछ नथिंग है। तो सबसे पहले आप अपने आप को स्वस्थ रखें, आपका स्वस्थ तन रहेगा, स्वस्थ मन रहेगा, तभी इस जीने का आपको आनंद मिलेगा। वरना सारी कहते हैं ना समृद्धि, सारा सुख, सादा साधन, जितनी भी चीजें आपके पास है, चाहे मोबाइल हो, लैपटॉप अच्छा हो, अच्छे घर हो, अच्छा खाना पीना, कुछ भी हो, अगर स्वास्थ्य आपका अच्छा नहीं है, उसे आप सही से नहीं मेंटेन कर रहे हैं, उसके सर्केडियन क्लॉक को आपको नहीं ख्याल रख रहे हैं, अच्छा खाना लेकिन बहुत लेट नाइट खा रहे हैं तो ज्यादा बेनिफिट नहीं देगा, फिर नुकसान होगा। इस तरह की सारी चीजों को आपको टैकल करना चाहिए, केयर करना चाहिए और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना चाहिए। और डरने की कोई बात नहीं, एनोरेक्टल डिसीज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ बहुत अच्छे से ट्रीट की जाती है, किसी को कम या ज्यादा समय लग सकता है। मैं हमेशा अपनी वीडियो में कहता हूँ, आप जिसको अच्छा समझते हैं उससे ट्रीटमेंट लें, बट लें, precaution is the most important thing in any disease. Use the food as a medicine. अगर आप जब तक खाने को अपनी दवा की तरह से इस्तेमाल नहीं करेंगे, केयर के इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसे प्रिकॉशन नहीं लेंगे और जिसमें जो अवॉइड करने की चीजें आप उनसे बचेंगे नहीं, आप सोचेंगे मैं तो दवा खा रहा हूं तो let eat any kind of the food, तो फिर आप बिल्कुल भी हंड्रेड परसेंट सही नहीं हो सकते, टेम्पोररी हो सकते हैं, परमानेंट नहीं हो सकते। तो याद रखिएगा, फूड बहुत ही अहम और इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, खासतौर से तब जब आप नेचर के समय के अनुसार उसका इस्तेमाल करते हैं, तब और ही ज्यादा वो फायदा देता है। तो हम अपने पेशेंटों को इसके लिए बाकायदा तेईस मिनट पैंतालीस या चौवालीस सेकंड का रिकॉर्डेड वीडियो भेजते हैं, उनकी वेकअप से लेकर के टिल the sleep तक का उसमें खाना पीना सोना व्यायाम सब मेंशन रहता है और बाकायदा उनको शेयर किया था। उसके बाद भी एडिशनल किसी को और भी हेल्प और सपोर्ट की जरूरत होती है तो हम उसमें भी पूरा सपोर्ट करते हैं कि इनको किस तरह से ऑपरेशन से बचाया जा सके। तो हमारी कोशिश यही रहती है, प्लीज आप सब इसमें जो है अपना योगदान दें, लोगों को जो ऑपरेशन से बचाएं। और इसके बारे में आप रिसर्च करके देख सकते हैं कि ज्यादातर ऑपरेशन के बाद भी लोगों का फिस्टुला कंप्लीट ठीक नहीं होता, रिकरेंसेस के चांस बने रहते हैं वापस से, चाहे वो एक दो साल बाद ही क्यों ना हो। फिर उसमें बहुत ज़्यादा पैसे आपको लगाने पड़ते हैं, बेड रेस्ट लेना पड़ता है, आपकी जॉब जो भी है वो छूट जाती है या उससे आपको जो है वेकेशन लेना पड़ता है। तो आपका प्लस हेल्थ इश्यूज जो था ही था, उसके साथ आपको फाइनेंशियल कंडीशन में भी चैलेंजेस आते हैं। किसी किसी के पास इतने पैसे नहीं होते जो अफोर्ड कर सके। अच्छा, एक चीज़ आपने और दे देखी है, ऐसे पेशेंट जो वहां पे हॉस्पिटल में पचास और साठ सत्तर हजार खर्च करके आ जाते हैं, फिर हमारे यहाँ साढ़े चार हजार इस वक्त करंट में जो रेट चल रहा है मैं बताते रहा हूँ फिस्टुला पैक का वन मंथ का, वो साढ़े चार हजार फॉर एग्जाम्पल है, और हो सकता है दो हजार पच्चीस में बढ़ जाएगा। तो इसलिए कभी कोई इना का एक हमने वीडियो देखा था आपका साढ़े चार हजार था, हमने आठ सौ कहाँ से शुरू किया था, आज साढ़े चार हजार पहुंच गया, और अभी भी ये लेस देन एक एम आर आई है। और हमारी कोशिश रहेगी कि इस फिस्टुला के ट्रीटमेंट के पैक को हम equal to one M R I रखने की कोशिश कर रहे हैं। बहुत होगा, आप तीन महीने में ट्रीटमेंट लोगे तो तब भी कितना पंद्रह हजार मैक्सिमम अगर खर्च होगा। इस वक्त करोगे तो अभी तो साढ़े तेरह हजार तक ही आएगा, और नेक्स्ट अगर आप करोगे तो पंद्रह हजार खर्च होता है। तो क्या हो रहा है ना, आपका एम आर आई हो रही है, ना आपको जो है बेड रेस्ट लेना पड़ रहा है, ना आपका इंसिजन हो रहा है, ना आपका ऑपरेशन हो रहा है, ना आपको कोई जो है एंटीबायोटिक लेनी हो रही, ना आपका गट सिस्टम खराब हो रहा है। सेफ सेफेस्ट वे में आप हमारा ट्रीटमेंट ले रहे हो, घर बैठे ले रहे हो, होम स्टेप डिलीवरी है। एक डॉक्टर वन मंथ आपके लिए कंप्लीटली असाइन रहता है, कॉल मैसेज आपको priority based answer priority based जो आंसर दिया जाता है। ये सब कहाँ मिलेगा? एक दिन का बेड रेस्ट आप हॉस्पिटल में चले जाएं, तीन हजार से लेकर के पाँच पाँच हजार सिर्फ एक दिन का बेड का चार्ज होता है, आपको भी पता है। एक एम आर आई की कास्ट पांच हजार होती है सिर्फ एक बार कराने के एक घंटे के प्रोसीजर को। फिर भी लोग अगर कहें कि ये का जो ट्रीटमेंट कॉस्टली है तो please don't compare our pack for the medicine की Homeopathic मेडिसिन के नाम पे नहीं दिया जा रहा है पैक कि आप उसको कह रहे हैं कि इतनी Homeopathic मेडिसिन इस तरह इतनी नहीं आती। हम अपनी सर्विसेज का आप ले रहे हैं, किसी की भी मेडिसिन कम या ज्यादा होने से हम पैक की कभी भी कास्ट को कम या ज्यादा नहीं करते, याद रखिएगा इस चीज को। कम हो या ज्यादा, अगर एनोरेक्टल डिसीज है पूरी उसी में कवर होगी, अनलेस कि कोई उसको अलग से कोई स्पेसिफिक उसके जो है हेल्थ में जो है बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन है, तो अदरवाइज हमारी जो मेडिसिन का पैक होता है वो वो जो है ओवरऑल आपकी जो है हेल्थ को कवर करती है। इसका प्रूफ है, आप रिसेंटली जो है कल नहीं परसों में दो दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला जिसमें बाईस साल पुराना जो है किसी का बी पी था, जिस डॉक्टर ने कह दिया था कि आपको लाइफ टाइम मेडिसिन खानी है, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया। खुद उनकी जुबानी आप सुनिए वीडियो की जाके, पंद्रह दिनों का। अब तो कहते कर मैं खाता हूँ सर तो मुझे चक्कर आने लगते हैं और मेरा बी पी उल्टा लो हो जाता है। तो ये सारी चीजें कहने की नहीं है। तो उनका क्रिएटिनिन लेवल नॉर्मल हो गया, उनको जॉन्डिस थी एक हफ्ते में सही होगी, ग्यारह किलो वेट उनका वेट लॉस हो गया दो महीने के अंदर जो है। साथ ही साथ उनको पैरों में जो दर्द रहता है वो सही हो गया। उनको हार्ट बर्न का हरदम ऐसा, सर मुझे सीने में जलन हो रही है, दर्द हो रहा है, सीने में जलन हो रही है, हाइपर acidity हो रही थी, ठीक हो गई। गैस्ट्रिक बहुत ज्यादा होती थी वो ठीक हो गई। बाथरूम में आधे आधे घंटे लगते थे, वो सब कुछ जाके आप उन्हीं की आवाज में हमारी कम्युनिकेशन थ्रू आउट जो मोबाइल की थी, वही रिकॉर्डिंग हम कभी कभी आस्किंग कर लेते हैं उनसे और एट the same time वही हमारा टेस्टिमोनियल बन जाता है। हमारा कोई प्री प्लान नहीं होता मोस्टली लोगों से। एक ही दो वीडियो था जो प्री में हमने कहा पेशेंट को कि आप हमें टेस्टिमोनियल दे दो, जैसे राधा का है तो उनसे कह के हमने टेस्टिमोनियल लिया। बाकी कोलवंकर ने भी अपनी ऑडियो खुद से भेजी। मोस्टली लोग खुद से अपनी ऑडियो भेज देते हैं एक दो मिनट के और वही हम पोस्ट कर देते हैं, बस इतना ही रहता है और कोई प्री प्लान नहीं रहता है। और अल्हम्दुलिल्लाह हम किसी को पेड नहीं करते कि आप आके हमारी झूठी तारीफ करो। आप उस वीडियो में या ऑडियो में देख सकते हो। और हम अपने पेशेंटों से भी कहते हैं कि क्या लगता है आपको हमने जो वीडियो बनाया जेन्युइन है कि नहीं है, क्योंकि देखिए हेल्थ कंसर्न जो होता है वो बहुत ही कहते हैं ना ईमानदारी वाला प्रोफेशन होता है और doctor is known as a second god. तो मैं हूं या चाहे कोई भी हो, उससे बहुत सिंसियर रहना चाहिए। क्लियर कट पेशेंट को बात बता देनी चाहिए कि आपकी मर्जी आपकी चॉइस है। एक सवाल और पूछा जाता है कि क्या सर हमारा जो ट्रैक है वो कितने दिन भर जाएगा, तो हम उनसे पूछते हैं कि आप ये बताइए कि आपका ट्रैक की साइज क्या है, इसकी लेंथ क्या है, तो उन्हें पता नहीं रहता। तो हम कहते हैं कि please start our treatment for the one month and the जो रिजल्ट आपको मिलेगा वन मंथ में वही आपका एक्सपेक्टेड टाइम होगा। फॉर उसके लिए हम इसको जो है एक एग्जाम्पल भी देते हैं कि अगर आपको फीवर है या सर्दी जुकाम है तो दो तरीके होते हैं, या तो फिर डॉक्टर डायरेक्ट आपको रिपोर्ट लिख दे कि जाओ आप टाइफाइड मलेरिया की जांच करा के आओ, हम देखते हैं क्या है, या फिर वो दो तीन खुराक दवा दे के देखता है कि आपको कितना रिलीफ मिला। अगर तो आप ठीक हो गए तो एक आध दो खुराक और आप एडिशनल लेना चाहें तो ले लें, और अगर नहीं ठीक होता है और कॉम्प्लिकेशन बढ़ती है तो फिर आप डायग्नोसिस की तरफ आते हो और फिर उसके बाद डायग्नोसिस के बाद फिर आपका ट्रीटमेंट किया जाता है। तो हम भी इसी तरह से कहते हैं कि आप सिर्फ एक महीना ट्रीटमेंट लें। अगर आपको लगता है कि ट्रीटमेंट से आपको अच्छा फायदा मिल रहा है, प्रोग्रेसिव है, फॉर एग्जाम्पल एक महीने में आपको पच्चीस से तीस परसेंट मिला मिनिमम मैं कह रहा हूँ, तो आपको समझ लो तीन महीना ट्रीटमेंट चार महीना लेना पड़ेगा। अगर आपका उससे ज्यादा है तो आपको जो है सक्सेस रेट तो आपको कम लेना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल तरुण भोपाल के थे, उनका जो तीन पॉइंट पाँच सेंटीमीटर का फिस्टुला ट्रैक जो एक महीने में ठीक हो गया। कोलविनकर का जो है आप देखेंगे कर्नाटक के जो गवर्नमेंटल एम्प्लॉय थे उनका पैंतालीस डेज में ठीक हो गया। उस्मानाबाद के एक पेशेंट थे जिनका बारह दिन में ठीक हुआ, लेकिन उन्होंने फिर बाद में दोबारा भी दवाई ली, क्योंकि हमने उनको पहले भी कहा था देखो फिस्टुला कभी ठीक हो जाए फिर भी जो है आप उसे फौरन मत बंद किया करें, उसको और भी एक आध दो महीने कंटिन्यू किया करें, क्योंकि जो ट्रैक होता है ना वो दलदल की तरह से होता है। वो भरने के बाद भी आप देखेंगे जहां ओपनिंग होती है वहां की स्किन थोड़ी सी जो है नरम होती है, सॉफ्ट होती है, झिल्ली की तरह से होती है। और इसका एग्जांपल अगर आपको किसी को देखना है तो जिसकी बॉडी में कहीं भी फोड़ा फुंसी हुआ और ठीक होने के बाद देखिए अगर वो लॉन्ग टर्म तक वहां रह गया तो वहां की skin compare to the other skin life long तक वहां बनी रहती है मार्क, और वहां की स्किन जो है एक नॉर्मल स्किन तरह से डेवलप नहीं हो पाती है और वहां नरम रहती है, सॉफ्ट रहती है, झिल्ली की तरह से रहती है। तो ये डिपेंड करता है सीवियरिटी लेवल कितने दिन तक बना रहा है, उतना उतना ही ज्यादा उसके अंदर नमी रहती है। इसलिए हम कहते हैं एक दो महीने आप प्रिकॉशन ले लें, ये मेडिसिन सेफ है। फूड की कैटेगरी में आती है Homeopathic मेडिसिन बहुत सेफ है। जो लोग ले रहे हैं उनको रिजल्ट अच्छे मिल रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से आप खाना खा रहे हैं ना तो खाना आपको नुकसान नहीं करेगा जब तक आप हेल्दी खाना खाएंगे, एक अच्छी सी बैलेंस डाइट। उसी तरह से अगर आप बैलेंस आपको मेडिसिन दी जा रही है आपके सिम्टम के अकॉर्डिंग, जो कि एक हेल्थ प्रोफेशनल देता है आपको, तो I hope कि उसमें कभी भी आपको कोई हेल्थ कॉम्प्लिकेशन आने के चांसेस होते नहीं। मोस्टली Homeopathy में तो बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, लिमिटेड डोज होनी चाहिए under the supervision of doctor. ऐसा नहीं कोई जो है डाइल्यूशन फॉर्म में दस दस पंद्रह पंद्रह बूंद लिए जा रहा है, तो फिर वो प्रॉब्लम हो जाएगी। तो आप अपने से खुद से यूट्यूब पे जाकर के सेल्फ मेडिकेशन करने से ना बन बच, ना करें, अदरवाइज आप खुद आपका मन भी बेकार, मतलब एक तरह से कहते हैं ना मन बेकार हो जाएगा कि यार Homeopathy कुछ फायदा नहीं करती है। और साथ ही साथ वहां की दी गई वीडियो भी मैं कभी नहीं कहता कि आप सेल्फ मेडिकेशन करें, क्योंकि उसको देख के भी करेंगे तो एज पर वो सिम्टम आपके एग्जैक्ट नहीं मैच करेगी तो रिस्पॉन्स रेट उतना नहीं मिलेगा, तो फिर भी आपका मन जो फिर वो कहते हैं ना कि फिर वो उसके प्रति जो है आपकी जो है कहते हैं कि घृणा हो जाएगी और कहेंगे कि homeopathic is the placebo and there is no good effect. तो आप जिसको भी समझते हैं कि ये डॉक्टर बहुत अच्छे हैं और इनके इन्होंने ऑलरेडी बहुत सारे केसेस को जो है सॉल्व किया है और इनके अंडर सुपरविजन बहुत सारे केसेस जो है ठीक हुए हैं, उनका टेस्टिमोनियल ऑडियो वीडियो फॉर्म में, गूगल रेटिंग है, सोशल मीडिया हैंडल, जो भी देखना आप एक देख, देखिए, आप उनसे आस्किंग करिए और वहां पे उनका पेड या फ्री कंसल्टेशन जो भी है आप लीजिए। जब सेटिस्फाइड हो फिर ट्रीटमेंट चालू करिए, किसी से करिए। हमारा मकसद है ऑपरेशन से बचाना। हम कभी नहीं चाहते कि सारे पेशेंट हमारे पास आए, हम बस ये चाहते हैं कि आप अपने आप को किसी ऐसे डॉक्टर के सुपुर्द करें जो आपका ट्रीटमेंट ही ना करे बल्कि आपकी पूरी बॉडी का ख्याल रखे। आज ही कॉल थी, बोले सर मैं दस महीने ट्रीटमेंट, हमने कहा क्यों? बोले सर करते रहे, बोले टाइम लगता है। फिर उन्होंने कहा कि किसी और दूसरे पेशेंट को बारह महीने कितना हुआ तो ट्रीटमेंट करते करते फिर उन्होंने बोला कि जो है आप कहीं और कर लो। हम उनसे कहते हैं मैं हूं चाहे कोई भी हो, एक महीने ट्रीटमेंट करो, अगर नहीं रिजल्ट मिलता तो अपना समय और पैसा दोनों भी ना मेरे पास ना किसी डॉक्टर के पास बर्बाद करने की जरूरत नहीं, आप बदल दो डॉक्टर, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो आप ऐसा करेंगे I hope. और जो हमने टॉपिक छेड़ा था कि कैंसर क्या होता है, तो बिल्कुल डरे ना, जल्दी होता ही नहीं है, सिर्फ वही चांसेस या sugar का पेशेंट हो और वो उसकी मेंटेन ना हो और उसको गैंग्रीन हो जाए, किसी जख्म में होने की पॉसिबिलिटी है, तब ये पॉसिबिलिटी होती है कि कुछ आगे जो है डेंजर ना हो जाए, स्किन इशूज से जो है कहीं कुछ और ना हो जाए। और दूसरा बहुत हाई लेवल का स्मोकर, बहुत हाई लेवल का एडिक्टेड पर्सन जो टोबैको या पान, खैनी, मसाला, गुटखा, पुकार और जो है शराब, इस तरह की किसी भी कंटेंट का कंजप्शन करके अपनी liver, किडनी, हार्ट को डैमेज कर चुका हो, तो जाहिर सी बात है उसको पॉसिबिलिटी होती, पर हंड्रेड परसेंट प्रिडिक्शन तब तक नहीं हो सकता जब तक उसके अंदर जो है आ, एक सिम्टम पाया जाए कैंसर का, तब तक नहीं हो सकता। जैसे कैंसर बहुत ज्यादा सीवियर पेन होता है, तो इस तरह की जब तक सिम्टम नहीं पहुंचे तब तक उनको भी नहीं कहा जाता कि नहीं आपको हो जाएगा। तो इस चीज का ख्याल रखें और अपने आप को जो है सेफेस्ट वे में रखें, इग्नोर ना करें। और वही लास्ट वाले बात हम कहेंगे कि फिस्टुला में तो सर मुझे पेन होता नहीं, इसलिए मैं ट्रीटमेंट तो लिया नहीं, या लिया तो बहुत कम लिया, उसका ध्यान नहीं दिया, तो याद रखिए आपके ध्यान देने ना देने से फिस्टुला ठीक नहीं होगा, बल्कि उसको प्रॉपर केयर करने के बाद proper medication, proper proper diet plan follow करने से ठीक होगा। एक सवाल और, लोग कहते हैं कि डॉक्टर हमें कह रहे हैं कि there is no cure of the fistula with the medicine, only the operation is the solution of the fistula cure. I would like to ask all of those doctor that please can you prove me that what is the percentage of the success of the fistula.
मेरे पास रिकॉर्डिंग है, I have the proof to show. मैं मैं ऐसे नहीं बात करता, मैं रिकॉर्ड रखता हूं। जिन्होंने कराया, बोले सर आप करा के, मैंने कहा दोबारा होगा तो उन्हीं डॉक्टर से let go and ask the question what is the reason that is happen again before you have did this one month and two have not two month not has been passed and now again is happen, I have invested a lot of the money, so where should I have to go? तो उनका ये जवाब रहता है सर फिस्टुला में ऐसा होता है, फिस्टुला में चाहे लो ग्रेड हो, मोस्टली तो हाई ग्रेड में कहते हैं कि it's not curable for the one time of the operation, must have to go under the surgery of two to three times. So I would like to ask to what is why you are saying in the first time that there is no cure of the fistula with the medicine. जब हम कह रहे हैं कि हमारे यहाँ भी समय लगता है, आपके यहाँ भी समय लगता है, तो what is the right way and the safest way for the financial as well for the health issue. Bar bar operation कराने से स्किन कटेगी, अगर खास तौर से अगर एनोरेक्टल एरिया जो स्फिंक्टर के क्लोज में अगर अगर वहां ऑपरेट करते हैं तो उसको इनकॉन्टिनेंस होने की भी समस्या हो सकती है, प्रॉब्लम ना। तो think about the all aspect, not only the financial and not for the health, दोनों हमें देखना है। और हमें ये देखना कि सेफेस्ट वे क्या है और लॉन्ग टर्म ट्रीटमेंट किसमें अच्छा है, लॉन्ग टर्म तक ठीक रहना किसमें पॉसिबल है। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई मेडिसिन से ट्रीटमेंट लेता है, मान लो अगर उसका ठीक हो गया एक साल दो साल बाद, इन केस मोस्टली होता नहीं अगर वो प्रॉपर डाइट फॉलो करे, अगर कभी किसी को इन केस दो साल तीन साल पांच साल बाद कोई रिकरेंसेस के चांस होते हैं तो वो वापस से मेडिसिन से ठीक होता है, तो उसकी बॉडी में कट नहीं लगा, उसकी बॉडी को ऑपरेट नहीं किया गया और उसका ज्यादा फाइनेंशियल लॉस नहीं हुआ, उसको बेड रेस्ट नहीं लेना पड़ा, तो what is the safest way, where have to go patient for the treatment. तो मैं उन सभी डॉक्टरों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज पेशेंट को सही गाइड करें, उन्हें बताएं। जो लोग अच्छे डॉक्टर होते हैं वो कहते हैं कि आप पहले मेडिसिन से ट्राई कर लो और अपनी एक अच्छी और बैलेंस लाइफ स्टाइल रखो, खाने पीने से लेकर के जो है, और साथ ही साथ आपकी लाइफ स्टाइल का जो फ्रेम है। कुछ लोग होते हैं बहुत ज्यादा नाइट ड्यूटी करते हैं तो उनको भी हेल्थ इश्यूज बहुत होने के चांसेस होते हैं। अच्छा एक चीज और है, मन में डर, अगर किसी को किसी भी डिसीज को लेकर फोबिया क्रिएट हो चुका है और सोमाटिज्म है, साइकोसोमेटिक डिसऑर्डर है किसी को लेकर, ऐसे पेशेंट की रिकवरी में समय लग सकता है क्योंकि उसका ब्रेन हिला हुआ है, उसके अंदर उसका ब्रेन इस कदर का हिला हुआ है कि उसको स्टेबल ही नहीं कर रहा। याद रखिए अगर आपका ब्रेन हिला हुआ है यानी कि मतलब आप बहुत ज्यादा फियर में हैं, किसी चीज को लेकर बहुत ज्यादा एंशियस रहते हैं, बहुत ज्यादा एंजाइटी लेवल आपका हाई हो जाता है, तो समझ लीजिए फिर वो डिसीज आपकी हाइपर हो सकती है। आप ये ब्रेन से रिलेट करते हो। इसीलिए हम कहते हैं हम जब कंसल्टिंग करते हैं तो we are not caring treating the disease, we are treating your body. And हमारे यहाँ माइंड बॉडी सोल का कॉन्सेप्ट चलता है। तो जब मैं आधे घंटे की बीस मिनट की कंसल्टिंग करता हूँ, उसका मैं फाइव हंड्रेड साढ़े सात सौ डिपेंड ऑन कि आप किस तरह की कंसल्टिंग मुझसे लेते हैं, उसका हमारा बाकायदा लिंक आता है और आपको चॉइस दी जाती है कि किस तरह से आप हमारा ट्रीटमेंट करें। तो हम उसमें पूरा रूल आउट करते हैं कि what is the going on in this body, इस पेशेंट के अंदर क्या चल रहा है, उसके माइंड में क्या चल रहा है, उसकी बॉडी में क्या चल रहा है, उसका काम कौन सा है, सिटिंग है जॉब है या की जो डिलीवरी बॉय है या बहुत ज्यादा स्टैंडिंग जॉब है, बॉडी के किस आर्गन पे बहुत ज्यादा जोर पड़ रहा है फॉर सिटिंग जॉब है, सपोज that student है या लायर है तो बहुत ज्यादा काम कर रहा है, तो मेंटल काम कर रहा है और फिजिकल एक्टिविटी भी नहीं है।
डिलीवरी बॉय है तो बहुत ज्यादा बाइक चला रहा है, ठीक है, कोई स्टैंडिंग काम है तो बहुत ज्यादा उसके पैरों का स्ट्रेनिंग हो रही है और साथ में जो उसको हार्ट पे बहुत ज्यादा प्रेशर आ रहा है। तो इस तरह से बहुत सारे अदर सिम्टम भी अलॉन्ग विद डिसीजेज आते हैं, तो हम उन सबका ट्रीटमेंट करते हैं। We are not treating only specific for the fistula. इसलिए आप हमारी वीडियो में देखेंगे तो पेशेंट को ओवरऑल हेल्थ में इफेक्ट पड़ता है, उसकी एनर्जी बढ़ जाती है। अभी जो हमने रिसेंटली वीडियो अपलोड किया तो उसमें उसने ये भी कहा था कि सर अब तो मुझे अंदर से बच्चों जैसी एनर्जी आ गई है। तो ये क्या है? ये मेडिसिन का इफेक्ट है कि साइड इफेक्ट है? एक क्वेश्चन होता है ना, सर आपकी मेडिसिन कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होगा? तो नेट पे जाइए, लिखिए is there any side effect of the homeopathic medicine. पहली बात तो पूरी दुनिया इसके इफेक्ट को ही मानने से इनकार करे, साइड इफेक्ट तो छोड़ो, ठीक है। कोरोना आया तो एस्पिडोस्पर्मा, आर्सेनिक और कार्बो का जमाना आया, लोग और जाने, बट आपको बता दूं आपकी जानकारी के लिए वर्ल्ड का सेकंड जो है हाईएस्ट ग्रोइंग कोई अगर पैथी तो that is a homeopathy, because आपकी सिंगल डोज है, थोड़ी सी दवा लिए कहीं भी ले लिए, single dose, two dose, three dose, और बहुत इजी टू कैरी भी रहता है और इजी टू इनटेक भी रहता है, लार्ज क्वांटिटी भी नहीं रहती। कुछ केसेस में तो सिंगल डोज से भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन को ठीक किया जा चुका है। इसके ऊपर जो है मिरेकल ऑफ the homeopathy के नाम से बहुत सारी बुक भी पब्लिश हो चुकी है और बहुत सारे डॉक्टर के इंडिविजुअल भी अपने डेटाज हैं, आप नेट पे सर्च करेंगे आपको मिल जाएंगे। तो I think video छोटी करके मैंने बहुत लंबी बना दी, ट्वेंटी मिनट्स की अभी भी रिकॉर्ड हो गई और हो सकता है दो मिनट और चली जाए। तो ये कुछ सवाल थे जो आपके मन में आ रहे होंगे डाउट, उसके लिए जो है मैंने इस वीडियो को सोचा बना दूं ताकि आपके मन के अंदर से डर निकल जाए। और देखिए जब डर निकल जाएगा तो आप आते वहीं ठीक हो जाते हो। जब मुझसे कोई बात करता तो कहता सर अभी तो मैं आधा ऐसे ही ठीक हो गया हूँ, वरना अलग अलग डॉक्टर के यहाँ से जाकर अलग अलग कंसल्टिंग करा करा करके मेरी हालत तो खराब हो कि मैं डर गया कहीं मुझे कैंसर ना हो जाए। जैसे राधा का वीडियो, उसमें देखो उन्होंने कहा कि लेडीज गायनिक के पास जब उन्होंने विजिट किया तो उन्होंने कहा कि आप इसका ऑपरेट करा लो वरना कैंसर हो जाएगा। तो इस तरह से डराने वाले भी लोग रहते हैं। हाँ, डरने की बात तब होती है जब जख्म बहुत दिन तक रहेगा तो it could be the possibility आपको कन्वर्ट हो जाए कि जो है उसका इन्फेक्शन हाई लेवल तक बढ़ सकता है। तो मैं ये नहीं कहूंगा कि नहीं आप डरो मत, तो इसका डरने का मतलब नहीं कि राइट वे में ना जाओ, तो राइट वे जाइए, किसी अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट करिए। नहीं समझ में आता तो एक बार हमें मौका दीजिए, हम सिर्फ कहते हैं एक महीने हमारा treatment, diet plan, life style जो हम कहते हैं वो आप फॉलो करो। अच्छा लगता है तो मोस्ट welcome, वरना भीड़ कम, वरना आप अपना समय पैसा हमारे यहाँ भी बर्बाद ना करिए, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। कुछ और आपके सवाल जवाब रहेंगे तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। पर्सनल कंसल्टिंग के लिए प्लीज मेरा अपॉइंटमेंट बुक करें, मैं फ्री में बहुत कम अवेलेबल रहता हूं। आप लोगों की दुआ और आशीर्वाद से इंटरनेशनली मेडिसिन हमारी जाती है। अब तक की जाने वाली कंट्रीज के नाम मैं बता देता हूं, Canada, Ukraine, Qatar, U S A, U K, France और स्पेन जाने के भी पॉसिबिलिटी है, वहां से भी क्यूरी आ चुकी है। और साथ ही में जो है ऑस्ट्रेलिया बाय हैंड भी गई है, सऊदी अरेबिया तो भी बाय हैंड जाती है क्योंकि गल्फ कंट्री में मेडिसिन बाय हैंड भेजते हैं ड्यू टू the there उनका जो है आ, कहते हैं जो हेल्थ का डिपार्टमेंट है बहुत स्ट्रिक्ट होता है, वो इस तरह के Homeopathic मेडिसिन या किसी तरह के जो प्राइवेट लेबल्स होते हैं उनको अलाउड नहीं करते, उनका सिर्फ पैक और आ, कहते हैं ना वो जो क्यू आर पे बेस्ड होते हैं जो उन्हीं को अलाउड करते हैं। तो इस कंट्री में, बाकी सारी कंट्री में आसानी से मेडिसिन हमारी डिस्पैच कर दी जाती है सक्सेसफुली। इंडिया की तो कोई बात ही नहीं, इंडिया में तो चार से पांच दिन में डिलीवरी घर बैठे आप लें। हमारी सर्विस लेने का सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपको कहीं नहीं जाना, कंसल्टिंग घर पे, दवाई घर पे, डाइट प्लान घर पे, डॉक्टर की कंसल्टिंग, कुछ बात करना पूछना घर बैठे, सोए सोए बैठे बैठे जहां पे हो मोबाइल दबाए टिक किए, डॉक्टर हाजिर है भाई आपकी सेवा में। सिर्फ इतना याद रखें, सुबह और शाम का टाइम आपके लिए है, कंसल्टिंग के लिए होता है, दो घंटे सुबह दो घंटे शाम, बाकी दोपहर का टाइम जो medicine preparation, dispatching, rest, lunch and all the things के लिए होता है। तो please respect also my the time and ताकि मैं भी एक डॉक्टर के नाते थोड़ा सा मैं भी रेस्ट कर सकूँ और आपकी सेवा में जो तत्पर रह सकूँ। और आप लोगों से भी मैं आशीर्वाद चाहूंगा कि ऊपर वाला मेरे हाथों में इतना शिफा दे कि जो मेरे पास आए वो तृप्त होकर के जाए। ये प्रोफेशन बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज वाला होता है, इसमें किसी को गलत जो है मशवरा नहीं देना चाहिए। मैं सबसे यही रिक्वेस्ट करूंगा। और पैसे तो बनाने के चक्कर में कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये हार्ट रिलेशन है, मनी रिलेशन नहीं है। तो जिनको हार्ट रिलेशन बिल्डअप करना उसी वही डॉक्टरी के प्रोफेशन में आते भी हैं और आना भी चाहिए। मनी प्रोफेशन में आके तो आप कोठियां बिल्डिंगें तो बना लोगे, बट आशीर्वाद और वो ब्लेसिंग से दूर हो जाओगे। Thanks for watching, see you in the next video.